अगर आप लोन नहीं चुका पा रहे हैं और आपको बार बार कॉल आ रहा है और आपको धमकी दी रहा है कि आपको एफआईआर किया जाएगा, आपके घर पर बंदे को भेजा जाएगा, तो जानेंगे इस वीडियो में कैसे आप लोन recovery agent का जो फ़ोन आता है, कैसे आप उनसे बच करके आप अपने emi को रोक सकते हैं और आप लोन भी नहीं भरेंगे तो कोई भी आपका कुछ भी नहीं कर पाएगा। तो स्टेप बाय स्टेप वीडियो में समझेंगे। तो आप लोग से रिक्वेस्ट है, वीडियो थोड़ी सी लंबी होगी लेकिन आप लोग फुल वॉच करिए। अब यहाँ पे देखिए, आपने लोन लिया है और आपका emi default हो गया, मतलब आपका जिस महीने का पेमेंट था जिस तारीख को, उस दिन आपने पेमेंट नहीं करी, तो कोई आपने यहाँ पर जुर्म नहीं करा है, ठीक। अगर आपने नहीं भरा है तो आपने कोई यहाँ पे जुर्म नहीं किया, ठीक है, आपको कुछ बिगाड़ नहीं सकते। कैसे? अब यहाँ पे देखिए क्या है कि उनका काम है, अगर आपने emi fraud की, मतलब यहाँ पे जो कि डिफ़ॉल्ट की है, आपने नहीं फिलअप किया है लोन का, तो फिर उनका यहाँ पे 25 से 30 40 बार आपके नंबर पे कॉल आएगा। तो बहुत सारे लोग का क्या पहला स्टेप होता है, को फ़ोन को ही साइलेंट रख देते हैं ताकि जितने भी लोगों का फ़ोन आता है फ़ोन आने दो, अपना काम जिसको है फ़ोन करना उस नंबर से फ़ोन कर लीजिए। और बहुत लोग तो इस समय क्या है कि अपने मोबाइल फ़ोन में रिचार्ज ही नहीं कर रहे हैं जिसमें लोन लिए। सिंपल सा ना उनका कॉल आएगा ना कुछ आएगा और आप चुपचाप अपने घर पे रहेंगे, पहला तरीका। दूसरा तरीका ये जानेंगे कि बहुत लोगों को कॉल उठा भी लेते हैं तो उनको धमकी मिलती है कि आपके घर पे एजेंट जाएगा। तो अरे भाई, एजेंट जब आएगा तो बैंक की तरफ से कोई तो लेटर लेकर के आएगा, आप जहाँ से जो भी एप्लीकेशन से लोन लिए हैं तो वहाँ से कुछ भी तो आएगा, लेकिन उनके पास ना आईडी कार्ड होता है ना ही कुछ होता है, तो भी उनसे आपकी डरने की ज़रूरत नहीं, वो आपका कुछ भी नहीं कर सकते, ठीक है। तो आप जितना घबराएंगे, आपको फ़ोन आ रहा है आपका क्या कर देंगे, कुछ भी वो लोग कर नहीं पाएंगे। क्योंकि देखिए अगर जो इंसान ने यहाँ पे लोन लिया है तो उसका भी मतलब है कि वो आपको पेमेंट करे, लेकिन एक दो महीने यहाँ पे डिफ़ॉल्ट होता है तो ऐसा नहीं उसका जान चला जाएगा। अरे भाई लोन है हमने लिया, अगर जो हमसे यहाँ पे डिफ़ॉल्ट हो रहा है, नहीं पैसे हो पा रहे हैं, तो हमको फिर से उसको जो कि अगले महीने में रीपेमेंट कर देना है, जितना भी प्लांटी लगेगा हम भरेंगे, हमारी मर्जी है वो, आपकी मर्जी थोड़ी ना है। हमने लिया था तो आपने दिया था, अगर आपने दे दिया है तो जो हमारे पास जो पैसा रहेगा तभी ना देगा आदमी। जब आदमी के पास पैसा नहीं रहेगा तो कैसे लोन एजेंसी को देगा पैसा अपना, बताइए। तो यही चीज़ें हैं कि आप लोग देखिए घबराइए मत लोन लेकर, ठीक है। बहुत लोग का डर होता है ये हो जाएगा वो, ऐसा कुछ भी नहीं होता। अगर आप लोन लिए हैं तो आपको कोई कुछ भी नहीं कर सकता है, ठीक है। अगर आपने ऐप से लिया है तो फिर ऐप वाले फिर आपको पता है कहाँ का ऑफिस है, बस उनका यही काम है कि आपको दिन भर में 25 से 30 बार कॉल करेंगे और आपने जो और कॉन्टैक्ट नंबर दिया है उनको भी ये लोग कॉल करके यही चीज़ें कहते हैं कि ये कहाँ बंदा है और इसका फ़ोन नहीं लग रहा है, उससे बोलो कि लोन इस ऐप से लिया है, इस बैंक से लिया है और उसको पेमेंट करे, उसका emi default हो चुका है। तो वहाँ पर वो आपके रिश्तेदार हो सकते हैं, या तो आपकी मम्मी पापा का नंबर रहेगा, या तो फिर आप ऐसा कोई नंबर दीजिएगा जो आपका नंबर बंद रहे और ये लोग वहाँ पर टेस्ट नहीं कर पाए, तो ये आपके लिए कहीं ना कहीं ठीक रहेगा। अन्यथा आपको कॉल कितना भी आए आप लोग रिसीव नहीं करिए तो फिर आपका कोई भी कुछ भी नहीं कर सकता। लोन एजेंट जो भी recovery वाले आपका कुछ भी नहीं कर सकते, आपको कॉल करते रहेंगे अगर आप फ़ोन नहीं रिसीव करते हैं तो फिर आपका कुछ भी नहीं बिगाड़ पाएंगे। तो आप लोग हमारी बातों से सहमत होंगे कि लोन के लिए अगर आपको बार बार कॉल आता है तो आप लोग निश्चिंत रहिए, आपको कोई कुछ भी नहीं कर पाएगा, ठीक है। और फिलहाल आपकी क्या राय है, आपने कितने का लोन लिया, अपना कमेंट्स करके ज़रूर बताएं। और पार्ट टू भी आने वाला तो चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर रखें।